नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Healthvit panch tulsi drop के बारे में। इसके फ़ायदे जानेंगे और इसे कैसे इस्तेमाल किया जाता है और कितने दिनों तक इसको इस्तेमाल करना चाहिए, इन सभी बातों को इस वीडियो में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए सब्सक्राइब, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे ऑल पे टच कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों, तुलसी के बारे में सब लोग जानते हैं और ये कितना फ़ायदेमंद होता है हमारे शरीर के लिए ये भी सभी लोग जानते हैं। लेकिन इसमें पंच तुलसियों का मिश्रण है, यानी कि पांच तुलसियों का मिश्रण है। जैसे कि इसमें है विष्णु तुलसी, वन तुलसी, कपूरी तुलसी और राम तुलसी, श्वेता तुलसी। इन पांचों का रस इसमें मिलाकर आपको दिया जाता है ताकि आपको बहुत ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिल सके। दोस्तों, ये हेल्थविट का है, हेल्थविट कंपनी का है और आपको मैं इसको खोलकर भी दिखा देता हूँ कि किस प्रकार की बॉटल मिलती है। और ये आपको ड्रॉप्स में पीना होता है, मतलब एक गिलास पानी में ड्रॉप डाल के पीना होता है। तो जैसे कि आप खाली पेट तुलसी के पत्ते खाते हो, जो उससे फ़ायदा होता है वही फ़ायदा आपको इससे होगा, बल्कि उससे ज़्यादा होगा, क्योंकि इसमें पांच तुलसी का रस डला हुआ है। ठीक है, तो जैसा कि आप देख सकते हैं इस प्रकार की बॉटल होती है और सामने देख सकते हैं आप लिखा हुआ है नेचुरल इम्यूनिटी बूस्टर, यानी कि ये नेचुरल है, कोई भी इसका नुकसान नहीं है और ये इम्यूनिटी को बढ़ाता है हमारे शरीर की। तो चलिए सबसे पहले इसके फ़ायदे जान लेते हैं कि क्या-क्या इसके फ़ायदे होते हैं। दोस्तों, सबसे पहला फ़ायदा तो यही है इसका कि ये हमारे शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ा देता है, छोटी-मोटी बीमारियां नहीं होने देता है और कई प्रकार की बीमारियों से लड़ने की शक्ति देता है और ठीक भी करता है। तो सबसे पहला फ़ायदा जो होता है वो है इसका हार्ट प्रॉब्लम्स के लिए। जो हार्ट वाले पेशेंट होते हैं उसके लिए ये बहुत ही अच्छा माना जाता है। हार्ट अटैक जैसी खतरनाक बीमारियों से भी ये हमें बचाता है। पाचन शक्ति को मजबूत करने में बहुत अच्छा काम करता है। जो भी आप खाते हो वो आपके शरीर को लगने लगेगा और आपके पाचन क्रिया मजबूत हो जाएगी, सब कुछ पचने लगेगा आपको। स्किन के लिए बहुत अच्छा है ये। दोस्तों, स्किन को ग्लो करने के लिए, चेहरे को चमकदार बनाने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है और कर, कई प्रकार के चर्म रोगों को भी ये ठीक करता है। स्ट्रेस जैसी बीमारी को भी ये काफ़ी हद तक ठीक करता है, उसमें भी आपका आपको काफ़ी काफ़ी आराम देता है। और सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार के लिए ये, तो ये बहुत बेस्ट माना जाता है, उसमें बहुत अच्छा काम करता है। जिन महिलाओं को पीरियड्स का आगे पीछे होना, अनियमितता होती है, आगे पीछे हो जाते हैं पीरियड्स, जिसकी वजह से काफ़ी दिक्कत होती है, तो उस कंडीशन में भी इसको इस्तेमाल किया जा सकता है, उसमें भी बहुत अच्छा फ़ायदा मिलेगा आपको।
पेट की कई प्रकार की खराबियों को ये ठीक करता है और आँखों के लिए भी ये बहुत अच्छा माना जाता है। जैसे कि आँखों में जलन वगैरह होती है अगर किसी को, या फिर किसी को कम नज़र आता है, किसी को चश्मा वगैरह लगा हुआ है, तो उन सभी प्रॉब्लम्स के लिए इस ड्रॉप का इस्तेमाल किया जा सकता है। बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिलता है आँखों के लिए भी और दिमाग को तेज़ करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। अस्थमा, दमा की प्रॉब्लम को भी ये ठीक करता है। तो अब बात आती है इसकी डोज़ की कि इसको लेना कैसे चाहिए। तो सबसे पहले दोस्तों आपने एक गिलास पानी लेना है, ठीक है, ताज़ा पानी होना चाहिए, और उसमें एक या दो ड्रॉप आपने डालने हैं और सुबह खाली पेट रोज़ाना पीना है। उसके एक घंटे के बाद आप खाना वगैरह खा सकते हैं। ऐसे इसको लगातार इस्तेमाल करना है जब तक कि ये ख़त्म नहीं हो जाता है। ये काफ़ी दिन आपका चल जाएगा और इसका रिज़ल्ट बेमिसाल है दोस्तों। आपको जितनी भी जो मैंने बीमारियां बताई हैं वो सभी को ठीक करने के लिए ये बहुत अच्छा काम करेगा और इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए तो ये बहुत अच्छा माना जाता है। अगर दोस्तों आपकी पहले से कोई दवाइयाँ वगैरह चलती हैं तो आप अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें। वैसे इसका कोई भी नुकसान नहीं है, फिर भी आ, कोई अगर आपकी आ, बड़ी बीमारी की, कोई गंभीर बीमारी की दवाइयाँ चलती हैं तो आप अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें। और इसको लेने से कोई भी दिक्कत होती है जैसे कि उल्टी, घबराहट, मतली या फिर खुजली होती है शरीर में, तो आप इसे बंद करके अपने वैद्य या डॉक्टर को ज़रूर दिखाइएगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।